Hello students, welcome to Majestic Physics. जैसे गवर्नमेंट ने बता दिया है कि हमारी एक जो एग्जाम है, बोर्ड्स की एग्जाम 23 अप्रैल को ही होगी, और साथ ही में गवर्नमेंट ने हमें गवर्नमेंट ने हमें क्वेश्चन बैंक भी दिए, राइट, जिसमें बहुत सारे चैप्टर वाइज क्वेश्चन दिए गए। तो हम लोग उसके ऊपर काम कर रहे हैं। जल्द से जल्द आपको उस क्वेश्चन बैंक के सोल्यूशन हम लोग देने की कोशिश करेंगे, जो कि आपको हमारे Website पे मिल जाएगी, जिसकी लिंक नीचे दी गई है। और साथ ही में Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए, जो कि न्यू अपडेट्स रहेंगे वो आपको मिलते रहेंगे। ओके, चलो, तो अभी कुछ बच्चे हमेशा लगातार मुझे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं अभी पिछले पंद्रह दिनों से, बीस दिनों से कि सर हमारा तो कुछ भी Study नहीं हुआ है, तो अभी हम लोग एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, हमारा Study कंप्लीट होगा या नहीं होगा। ओके, तो इन सारे सवालों के लिए इन सारे सवालों के लिए जवाब जो है मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने सवाल पूछ लिया लेकिन बहुत सारे बच्चों सवाल पूछना चाहते लेकिन पूछा नहीं है, राइट। तो ऐसे बच्चों के लिए ये सोल्यूशन है कि Study होगा, और Study करने के लिए यहाँ पे मैंने टेन टिप्स आपके लिए बनाए हैं। अगर वो आप फॉलो करते हो तो मैं आपको बताता हूँ कि आपका एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा और आपका जो भी पेंडिंग Study हो अच्छे से हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट, हर एक पॉइंट पे आपने ध्यान देना है, सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि हर एक पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, जो कि Study कैसे करना है, क्या करना है वो तो उसमें तो है ही, लेकिन साथ ही में Study के साथ साथ आपको क्या क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, क्या क्या ध्यान, कौन से कौन सी चीज़ें ध्यान में रखनी है, वो इंपॉर्टेंट है। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट है डोंट ओवर थिंक। जैसे मैंने पूछा, सॉरी, जैसे मैंने बताया कि बहुत सारे बच्चे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि सर एग्जाम हो गए नहीं होगा, Study होगा या नहीं होगा, एग्जाम अच्छी जाएगी नहीं जाएगी। तो सबसे पहले सोचना छोड़ दो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे सोच सोचने में मतलब सोचने में लग गए कि एग्जाम Study होगा नहीं होगा, होगा होगा। कुछ बच्चे ऐसे सोच रहे पॉजिटिव है, लेकिन फिर भी वो सोचने में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि तो कुछ लोग ऐसे सोच रहे हैं कि ऐसे होगा तो Study ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे, बहुत सारी चीज़ें। तो कुछ भी मत सोचो, बस Study करो। सो सबसे पहला पॉइंट ध्यान में रखना है, डोंट ओवर थिंक। कोई भी ऐसी चीज़ सोचनी नहीं जिससे हमारा टाइम वेस्ट हो और जिससे हमारा कॉन्फिडेंस लो हो। तो दूसरा पॉइंट मेरा यही है कि सबसे पहले बी काम, थिंक ओवर थिंक करना नहीं है आपने। ओके, और उसमें ही एक पॉइंट और मैं ऐड करता हूँ, वो है be confident. Okay, be confident. Confident मतलब क्यों? क्योंकि बस खुद पे विश्वास रखो आप कि नहीं हम लोग कर सकते हैं, और Study स्टार्ट करो, Study स्टार्ट करो, राइट। सबसे पहले शांत रहो, ज़्यादा मत सोचो, ओके, देन कॉन्फिडेंट रहो। और थर्ड पॉइंट जो कि इन दोनों से रिलेटेड है, ये सबसे इंपॉर्टेंट, स्टार्ट Study टुडे और नाउ। मतलब जैसे आप फिर वीडियो ख़त्म करते हो, अपने Study स्टार्ट कर लेना है। आपके पास जो भी सोर्सेस होंगे, आपके पास टेक्स्ट बुक होंगे, आपके पास कोई पब्लिकेशंस के नोट्स होंगे, राइट, आपके पास <clears throat> आपके खुद के बनाए नोट्स होंगे, आपके क्लास के रिटर्न नोट्स होंगे, या फिर आपके पास हमारे जैसे यूट्यूब वीडियोस होंगे, कोई भी कोई भी आपके पास रेफरेंस हो, उसे आप Study स्टार्ट कर लो। ओके, और कंटिन्यूसली Study करो।
ओके, कंटिन्यूसली Study करना है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, Study जब स्टार्ट करोगे तो आपको कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा, अपने आप आप शांत हो जाओगे, अपने आप ओवर थिंक करना सोच दो, छोड़ दोगे। ओके, तो ये पॉइंट, हर एक पॉइंट एक, एक रिलेटेड, एक दूसरे से रिलेटेड है। देन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, टारगेट ओरिएंटेड Study करना है। टारगेट मतलब क्या, डेली टारगेट, डेली और वीकली जो भी आपको करना होगा आप उस तरीके से। डेली मतलब क्या कि आज मैंने डिसाइड कर लिया कि मैंने Physics के एक चैप्टर करना है, Physics का एक चैप्टर करना है तो आज ही कंप्लीट, मतलब कंप्लीट करना है, चाहे उसके लिए मुझे तीन घंटे लगते हो, चाहे उसके लिए चार घंटे लगते हो, उसके पाँच घंटे लगते हो, आपने जो भी टारगेट रखा है वो आपने करना है। ओके, देन सबसे इंपॉर्टेंट है time management. Time management, time management में क्या होता है कि हम लोग बहुत सोचते हैं कि अभी Study करूंगा, अलग अलग जगह पे टाइम वेस्ट हो जाता है। ओके, सो टाइम मैनेजमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर आप ध्यान में रखोगे तो बहुत अच्छा होगा कि सबसे पहले सोशल मीडिया यूज़ करना बंद कर दो। जो भी आप सोशल मीडिया पे टाइम वेस्ट करते हो, चाहे किसी के पोस्ट देखते हो, चाहे किसी के स्टोरीज देखते हो, जो भी जो भी, तो थोड़े दिन बंद कर दीजिए प्लीज़, क्योंकि इससे हमारा टाइम वेस्ट होता है। हम लोग जाते हैं पाँच मिनट के लिए, हमें लगता है ब्रेक, चलो ब्रेक लेते हैं, पाँच मिनट Study करते हैं, पाँच मिनट सॉरी पाँच मिनट हम लोग थोड़ा सा सोशल मीडिया देख लेते हैं, पाँच मिनट का एक घंटा कब हो जाता है पता नहीं चलता है। तो थोड़े दिन, थोड़े दिन आप उससे दूर, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि हमेशा के लिए छोड़ दो, थोड़े दिन उससे दूर रहो, क्योंकि आपको उसका बेनिफिट होगा। ट्राई करो, आप स्टार्ट करो, आपको आप दो दिन में आपको पता चल जाएगा कि सोशल मीडिया में आप कितना टाइम वेस्ट करते थे, उतना टाइम Study में अगर यूटिलाइज होता है तो कितना अच्छे से हो सकता है। ओके, और सबसे पहला, और डोंट वेस्ट योर टाइम, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, डोंट वेस्ट योर टाइम। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हो जाती है जो कि आप अगर देख सकते हो, टाइम पास मतलब अलग-अलग तरीके का, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो टीवी हो, चाहे वो मूवी हो, जो भी, जो भी आप एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करते हो उन सारी चीज़ों को। और second thing, planning, planning, time table, thinking, इन सब में ओवर थिंकिंग, इन सब में टाइम वेस्ट नहीं करना है। मतलब अभी टाइम पास मतलब मैंने बता दिया, सोशल मीडिया हो सकता है, आपका टीवी हो सकता है, मूवी हो सकता है, बहुत अलग-अलग तरीके से हो सकता है, घूमना फिरना हो सकता है, राइट। बात, अ, मतलब अलग-अलग तरीके से टाइम पास कर सकते हो आप, आप दोस्तों से बातचीत करते हो, चैटिंग पे टाइम वेस्ट करते हो, फ़ोन पे टाइम वेस्ट करते हो, तो उन सारी चीज़ों को थोड़े दिन अवॉइड कर दीजिए, थोड़े दिन, ओके। तो और सेकंड थिंग प्लानिंग मतलब क्या होता है पता है, कुछ बच्चे ना अच्छे होते हैं Study में, अच्छे होते हैं, लेकिन क्या करते हैं, प्लानिंग बहुत ज़्यादा करते हैं।
उसका इम्प्लीमेंटेशन होता ही नहीं है। प्लानिंग करते कि अभी आज मान लो अभी पंद्रह दिन तक मुझे Study करना है तो पंद्रह दिन में तीन घंटा Physics करूँगा, तीन घंटा Chemistry करूँगा, तीन घंटा बायो करूँगा, तीन घंटा मैथ्स करूँगा, ऐसे सोच लेते हैं अलग अलग तरीके डेली डेली ऊपर। लेकिन जैसे स्टार्ट होता है प्लानिंग इंप्लीमेंटेशन होता ही नहीं। मतलब टाइम प्लानिंग करते हैं, टाइम टेबल बनाते हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन होता ही नहीं। तो इससे अच्छा है ना कि करो ही मत, प्लानिंग टाइम टेबल वगैरह कुछ बनाओ मत, कुछ मत करो, डायरेक्ट स्टार्ट करो। और जब जब आपको फ्री टाइम मिलता है, जब जब आपको फ्री टाइम मिलता है आप Study करो। सुबह उठे, सब सुबह उठ गए आप, आपने क्या करना है, मतलब आपका ब्रश ब्रेकफास्ट जो भी ओके हो गया, फ्रेश हो गए आप, Study करते बैठो। Okay, don't touch your social media, social media का टच मत करो, स्टार्ट कर लो। ओके, सोचो भी मत कि मैंने आज आ, आ, अभी मैं Physics का आठ दिन, आठ दिन के बाद, आठ दिन को क्यों, आज का सोचो, सिर्फ सोचो, वो भी दो मिनट में सोच लेना। आज आज मुझे क्या करना है, आज मुझे सेकंड चैप्टर कंप्लीट करना है, बस मैंने सोच लिया, हो गया, चालू हो जाओ, टाइम वेस्ट मत करो। थोड़ा सा बोर हो गए, पाँच मिनट टहलो, थोड़ा सा थोड़ा सा एक राउंड मार के आओ घर में। ओके, चाहे कुछ ब्रेकफास्ट कुछ स्नैक्स वगैरह रख लो टाइम पास के लिए, मतलब थोड़ा सा एंटरटेनमेंट हो सकता है। जैसे हम लोग मूवी देखते हो पॉपकॉर्न वगैरह रखते, जैसे Study करते हो आप कुछ थोड़े बहुत चीज़ें रख सकते हो, लाइक बिस्किट्स हो सकते हैं, हेल्दी थोड़ा सा रखिए क्योंकि हेल्थ भी ज़रूरी है। ओके, तो इस तरीके से अपनी सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है। ओके <coughs> फिर अभी ये हो गया आपको कैसे करना है। अभी ये सारी चीज़ें आपकी मतलब जो बिहेवियर है उससे रिलेटेड है। अभी इसके बाद मैं बता रहा हूँ कि Study कैसे करना है। ओके, तो Study करते वक्त सबसे पहली बात तो आपने, मैंने जैसे बताया कि टारगेट ओरिएंटेड Study करना है, टारगेट डिसाइड करना है कि आज मुझे क्या क्या करना है। आज सुबह सुबह उठते ही अपने दिमाग, या फिर आज रात को सोते वक्त बेड में ही आपने सोच लेना है कि आज आ, मुझे कल Physics के दो चैप्टर करने हैं, मैथ्स का एक चैप्टर करना है, Chemistry का एक चैप्टर करना है, मेरे दिमाग में रख दिए। ओके, तो मुझे उसके लिए कितना टाइम लगेगा सोच लो, ऐसे सोते वक्त ही सोच लो, बेड में ही सोच लो, लिखने की ज़रूरत नहीं है, राइट। तो ट्राई करो कि जैसे Physics का Study कर लिया, एक चैप्टर हो गया, अभी थोड़ा सा बोर हो गए तो Physics रख दो, मैथ्स कर लो, मैथ्स थोड़ा सा ही हो गए, थोड़ा सा टहल लो, फिर Chemistry करो, अलग अलग सब्जेक्ट करते रहो। ओके, कंटिन्यूसली एक सब्जेक्ट करोगे तो भी आपको कभी कभी समझ में नहीं आता है। ओके, अगर ऐसा हो जाता है कि बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा हो तो थोड़ा सा आधा घंटा रेस्ट कर लीजिए, आधा घंटा लेट जाइए, दोपहर को आधा घंटा लेट जाइए, फिर Study करिए, थोड़ा सा मूड फ्रेश हो जाएगा। ओके, तो ध्यान में रखना है। तो अभी सबसे इंपॉर्टेंट क्या, आपने important questions, important questions that, या फिर आप क्वेश्चन बैंक, क्वेश्चन बैंक और या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, इन तीनों चीज़ों में से जो भी आपके पास अवेलेबिलिटी होगी, क्वेश्चन बैंक तो सबके पास है, previous year previous year question, past year questions भी रहेंगे आपके पास। ओके, तो इन सबको आपने फॉलो करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको आ, हमारे लेक्चर्स में मिल जाएंगे, आपके क्लासेस में भी मिले होंगे, अलग अलग तरीके से आपको मिले होंगे, तो इनको ध्यान में रखते हुए करो, मतलब क्वेश्चन वाइज Study करना है। ओके, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका Study का एनालिसिस आपने करना है। Study का एनालिसिस कैसे करना है? डेली Study का एनालिसिस करना है, मतलब जैसे Study खत्म करते हो, अभी मान लो मैंने तीन घंटा Physics का चैप्टर कंप्लीट कर लिया, ओके, तो आपको क्या करना है कि जो भी क्वेश्चन है, जो भी चैप्टर है, मतलब सॉरी, जो भी चैप्टर आपने किया है, ओके, उस चैप्टर के क्वेश्चन रीड करने, क्वेश्चन रीड करना है और आंसर लिखना है, बिना कुछ देखे, बिना कुछ देखे, बिना बिना टेक्स्ट बुक देखे, बिना नोट्स देखे, मतलब इस तरीके से आपने जो भी Study किया है ना उसको लिख के देखो एक बार, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आपको लिखना है। अगर आप घर पे बिना किसी सुपरविजन के, मतलब आपके आसपास कोई भी आपको देख नहीं रहा है, आप ऑनेस्टली अगर कोई भी आंसर बिना देखे, बिना किसी हेल्प के अगर लिख सकते हो तो आप बोर्ड एग्जाम में क्यों नहीं लिख सकते, बराबर है। तो इसलिए आपने क्या करना है, जो भी Study करते हो सिर्फ Study नहीं करना है, उस जो भी Study किया है उस टॉपिक के क्वेश्चंस लेने हैं। क्वेश्चंस आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे आपके पास, क्वेश्चन बैंक होगी, क्वेश्चन बैंक है हमारे पास, अभी पास्ट ईयर क्वेश्चंस होंगे, या फिर चैप्टर के बाद में जो एक्सरसाइज है उसमें से आप लिख सकते हो। क्वेश्चन रीड करो, याद करो और सॉल्व करो। तो ऐसे में क्या हो जाता है, तो आपको याद आएगा कि मुझे ये क्वेश्चन आधा ही आ रहा है, आधे के बाद मैं भूल जा रहा हूँ, तो क्वेश्चन फिर से फिर से अच्छे से करो। ओके, तो ऐसे एक ऐसे आपने अगर एनालिसिस किया, हर क्वेश्चन अगर आप बिना देखे लिखने में सक्सेसफुल हो रहे हो तो आप, मैं गारंटी देता हूँ आप Board Exam में लिख सकते हो, अच्छे से लिख सकते हो, उसके फुल मार्क्स भी आपको मिलेंगे। ओके, तो ध्यान में रखना है कि एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डेली एनालिसिस, डेली, मतलब ऐसा नहीं कि चलो मैंने आज चैप्टर कंप्लीट किया है दो दिन के बाद लिखूंगा, ऐसा नहीं करना है। आज मैंने जो Study किया है उसके क्वेश्चन आंसर्स में आज के आज ही लिखूंगा। ऐसे अगर आप ठानते हो तो मैं गारंटी देता हूँ कि आपको आपका बोर्ड में एग्जाम में अच्छा स्कोर आएगा। ओके, देन सबसे इंपॉर्टेंट रिवीजन। रिवीजन अलग अलग टाइप की होती है। ओके, रिवीजन अलग अलग टाइप की होती है। तो रिवीजन मतलब क्या कि एक जो रिवीजन है सबसे इंपॉर्टेंट बिफोर एग्जाम, वो तो कभी मिस करनी ही नहीं है। ओके, बिफोर एग्जाम मतलब जैसे मान लो अभी Physics के एग्जाम, Physics का जो बोर्ड हमारा एग्जाम है थर्ड ऑफ मई को है, उसके लिए हमें छः सात दिन छुट्टी आई, तो छः सात दिन में हमारी कम से कम दो तीन रिवीजन होनी चाहिए, ताकि दो तीन रिवीजन मतलब क्या, आपने फिर से एक बार थोड़ा सा रिव्यू करना है जो भी हमने Study किया है पहले, और उन सारे क्वेश्चन आंसर्स को फिर से एक बार लिख के देखना है। फिर जो जो क्वेश्चन आप मिस कर रहे हो उन क्वेश्चन को फिर से अच्छे से Study करना है, फिर से करना है, फिर से सारे क्वेश्चन लिख के देखने हैं। तो आपको देखो नए आउट ऑफ स्कोर मिलेंगे, नहीं मिले तो बोलना अगर आप सब फॉलो करते हो तो। ओके, और एक इससे पहले एक रिवीजन का टाइप मतलब कैसा कि मान लो आपने अभी एक वीक एक वीक फाइव डेज जो भी आप मतलब ग्रुप एक वीक का रिवीजन आप लोग कर लो एक साथ में। मतलब मैंने आज आज संडे से लेके नेक्स्ट संडे तक आपने जो भी Study किया है तो अगले संडे में आपने क्या करना है, मतलब संडे से सैटरडे क्या है तो संडे को आपने अच्छे से रिवीजन करनी। तो हर वीकली रिवीजन करो। आपके पास चार पाँच वीक है बच्चे अभी, ओके, तो हर वीक में एक रिवीजन करो। हम्म, एक वीक की रिवीजन यहाँ पे होनी चाहिए। और सबसे सबसे इम्पोर्टेंट टॉप सबसे इम्पोर्टेंट टिप है, don't study new topic just before exam. सब बहुत आपने ऑब्जर्व किया होगा, बहुत सारे बच्चे देखो एग्जाम हॉल में जा रहे हैं और एग्जाम हॉल में जा रहे हैं, रुक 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 ये क्वेश्चन ये मैंने पढ़ा ही नहीं, ऐसे हो जाता है, ये मैंने पढ़ा ही नहीं यार, कभी क्या करूँ, ऐसा हो जाता है। तो इससे क्या हो जाता है, जो आपने ऑलरेडी Study किया है ना वो भी आपके दिमाग से हट जाता है और टेंशन आ जाता है कि मैंने Study ही नहीं किया। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ध्यान में रखना है, कोई भी न्यू टॉपिक, कोई भी न्यू टॉपिक, कोई भी न्यू क्वेश्चन, या फिर मान लो आपने एक चैप्टर भी ऑप्शन को छोड़ दिया है तो वो चैप्टर को एग्जाम से पहले कृपा करके देखिए मत, नहीं तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत लो हो जाता है, आप यहाँ पे एग्जाम में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। ओके, तो ये हर एक पॉइंट पे अगर अच्छे से ध्यान दोगे आप, हर एक पॉइंट पे अच्छे से ध्यान दोगे तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे, आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा होगा। तो आपने ये वीडियो फिर से एक बार रिपीट करके देखना है, हर एक पॉइंट को जो जो मैंने बोला है हर एक पॉइंट को आपने बारकाई से सुनना है, बारकाई से समझना है, तो क्योंकि तभी आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएगी। सिर्फ वीडियो एक बार देख लेने से कुछ नहीं होगा, आप एक, एक दो बार वीडियो फिर से एक बार देखो, ध्यान से देखो और इन सारे पॉइंट्स को समझो और Study आज के आज स्टार्ट करो, आपका Study अच्छा होगा, गारंटेड अच्छा होगा। ओके, और आपको जो भी हेल्प लगेगी हम लोग यहाँ पे है आपके लिए। आप नीचे दिए कुछ लिंक्स है, Telegram ग्रुप की लिंक यहाँ पे दी गई है, देन Website के भी लिंक यहाँ पे दी गई। Website पे हम लोग जल्द से जल्द क्वेश्चन बैंक के सॉल्यूशंस डालने की कोशिश करते हैं। ओके, चलो फिर uh, उसके साथ साथ अगर आपने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए मिलते हैं, टेक केयर, बाय बाय।